कि अधिया के चैप्टर नुमर फाइव कैसा चल रहा है आज लाज चैप्टर नुमर फाइव आज हम कंप्लेट कर देंगे सभी स्टुडेंटों ने एक्सरसाइज 5.1, 5.2, 5.3, 5.4 उसको अच्छी तरफ से प्रेक्टिस किया होगा बराबर और इसके आगे जो भी इलिश्ट्रेशन है उसकी भी बात आपने बहुत पैतरिंग तरिके से की होगी आयम एक्जामपल स्टार्ट कर दें उसमें बहुत सारे एक्जामपल की बात बहुत इजी है इसलिए मैं नहीं करता हूँ लेकिन लाश्ट के अतर मिसलिनेस जो एक्सरसाईज है मिसलिनेस एक्जामपल है उसके बात कते है याने एक्जामपल नमबर 12 से एक्जामपल नमबर 12 इस तरह से एक्जामपल नमबर 12 Well, find the conjugate of, find the conjugate of z is equal to 3 minus 2i, दूसरे bracket में 2 plus 3i upon 1 plus 2i into 2 minus i, इसका आपको simplify करें देना है, यारि इसको आपको a plus ib या तो x plus ib के फॉर्म में उसको convert करेंगे, और उसके बाद उसका conjugate निकालेंगे, यारि कि पहले तुमें इसको ब्रैकेटों का multiply करता हूपर, तो 3 to the 6 plus 9i minus 4i minus 6i square, इन दोरों का multiply, तो 2 minus i plus 4i minus 2i square, और i square की value, 6 plus 5i plus 6 upon 2 plus 3i plus 2, यारि कि 6 plus 6, 12, 12 plus 5i upon 4 plus 3i, और अपकों में 4 plus 3i, तो 4 minus 3i से multiply and divide, और उपर ये दोरों complex नंबरों का multiply करता हूप, तो 12 पूर्जा 48 minus 36i, 5i का पूर के साथ यानि 20i minus 15i square upon 16 minus 9i square, और i square की value minus 1 होती है, यानि यहाँ पे minus 16 हो जाएगा, और ये plus 15, अपकों 16 plus 9, 48 plus 15, यानि 63, minus 16i upon 25, और 63 upon 25, 16 upon 25 into i, यानि कि पूरा जो ये जितने भी bracket है, वो सब भी bracket का मैंने multiply किया, उसका simplify, उसके बाद मैंने उसके conjugate से multiply and divide, यानि उसका simplify देते है देते हैं, मुझे ये result मिला, अब मुझे इसका conjugate निकालना है, मुझे क्या कर다 है इसका conjugate, तो इसका conjugate हम कैसे निकालते हैं? तो इसका conjugate Z बार मालोगे ना? Z के conjugate को हम Z बार कहते हैं, 63 अपॉन 25, 63 अपॉन 25, माइनस 16 अपॉन 25 दिखाए, तो प्लस 16 अपॉन 25 इन्टो आई, यानि कि माइनस ए तो प्लस होता है, यानि कि इमेजदरी जो पार्थे, इमेजदरी पार्थे उसकी साइन चेंज हो जादी है, ओके? तो यह था आमारा एक्जाम्पल नम्बर 12, फो तीसी सम्था, चलो, अब नम्बर 13, 13 की बात करते हैं, find the modulus and argument of the complex number, यानि कि आपको question में जो complex number दिये हैं, उसका modulus and argument निकालना है, first question, z is equal to 1 plus i upon 1 minus i, इसका modulus and argument, तो modulus और argument फाइल करने के लिए, मुझे सबसे पहले इसको x plus i, y के form में convert करना पड़ेगा, तो मैं इसको x plus i, y के form में convert करता हूँ, तो 1 plus i upon 1 minus i, तो 1 plus i से multiply and divide, तो ये उपर का जोटा में, वो 1 plus i का whole square हो जाएगा, ये दोनों factor हो जाएगे, one factor minus, यानि कि one का square minus i square, one square minus i square, और उपर है one plus i का whole square, उसको bracket को रटाते हैं, तो 1 plus 2i plus i square, upon 1 plus 1, i square की जगा पे one, minus one, तो 1 plus 2i minus one upon two, one one कट हो जाएगा, तो 2i upon two or is equal to i, यानि की z is equal to zero plus i, z is equal to zero plus i, यानि की मैंने उसको x plus iy के फॉर्म में मैंने convert कर लिया, यानि की मैंने x is equal to zero और y is equal to one, अब मैं r find करूंगा, r is equal to mode of z is equal to under root of x square plus y square, यानि की under root of zero plus one, तो 1, तो r की value कितनी मिलगे, one, क्योंकि x की value zero और y की value one है, तो under root x square plus y square, तो r is equal to one, अब cos theta find करते हैं, cos theta is equal to x upon r, नेकिन x की value zero, तो zero upon one, यानि की zero हो जाएगा, उसी तरह sin theta निकालते हैं, sin theta is equal to y upon r, यानि की one upon one, तो one हो गया, cos theta की value zero और sin theta की value one, cos theta की value zero और sin theta की value one, यानि की unit circle पे, आप unit circle पे देखेंगे, तो यहाँ पे zero बनाएगा, यानि की यहाँ पे क्या होता है, pi by two आता है, therefore, argument of z is equal to theta is equal to pi by two, clear, यानि की आपको यह question के अंदर, modulus और argument निकालने का आता, लेकिन उससे पहले आपको, उसको x plus i, y के form में convert करना पड़े, तो मैंने x plus i, y के form में convert कर लिए, चला, अब second question है, उसके अंदर ही, और second question is, z is equal to, कहाँ गया, question गिरा, 1 upon 1 plus i, 1 upon 1 plus i, 1 upon 1 plus i, तो मैं क्या कर दाउं, 1 upon 1 plus i, तो मैं 1 minus i से multiply, and 1 minus i से divide, तो पर काथ हम 1 minus i, upon 1 minus i square, i square की value, 1 plus 1, 2 हो जाएगा, यारी, 1 by 2 minus i upon 2, हो जाएग, x plus i by k, पर मैं कर दाएग, 1 by 2 minus i by 2, यारी, की रियर पाट, x is equal to 1 by 2, रियर पाट, x is equal to 1 by 2, और इमेंजनरी पाट, y is equal to minus 1 by 2, और आर पाट कर ले थे, r निका थे, और उसके बाग, cos theta, और sin theta, तो r is equal to mode of z, is equal to under root of x square plus y square, तो under root of 1 by 2 का square, 1 by 4, 1 by 4, so under root of 2 by 4, यारी, की 1 upon root 2, so r is equal to 1 upon root 2, of cos theta or sin theta, so cos theta is equal to x upon r, so cos theta is equal to 1 by 2 upon 1 upon root 2, so cos theta is equal to 1 upon root 2, अब sin theta निकालते, so sin theta is equal to y upon r, therefore sin theta is equal to minus 1 by 2 upon 1 upon root 2, therefore sin theta is equal to minus 1 upon root 2, अब cos positive और sin negative, cos positive और sin negative, तो कौसा quadrant रुता है, फोर्थ quadrant, और फोर्थ quadrant के अंदर, हम theta को minus से denotate करते हैं, यारी, की argument of z is equal to minus 5 by 4, argument of z is equal to minus 5 by 4, clear, मालूम पढ़ा आपको, बहुत छोटे छोटे सामें, वैसे छोटे तो हैं, लेकिन थोड़ा ध्यान से रिखेंगे, तबी answer आश सकता है, गलती मत करना, परना plus minus addition, वो सभी की गलती हो सकती है, तो यह था आवारा example number 12 and 13, चलो, अब आगे का example लेते, example number 14, पुरूदे करना है, example 14 के अंदर, इस परह से, x plus i y, x plus i y is equal to, a plus ib upon a minus ib, prove that x square plus y square is equal to 1, prove that x square plus y square is equal to 1, simple है, यह result number one कहता हूं, मैं इसके दोनों तरफ conjugate apply करता हूं, इसके दोनों तरफ मैं conjugate apply करता हूं, यहारी x plus i y का conjugate a plus i b का conjugate और a minus i b का conjugate मैं इसके दोणों तरफ conjugate apply करता हूँ मालू में ना conjugate किसको कहते है जो complex number का imaginary part कि sign change करने की इसको conjugate कहते है तो x plus i y का conjugate x minus i y a plus i b है उसका conjugate a minus i b और a minus i b का conjugate a plus i b इसको रिजल्ट नमबर 2 अब मैं दोनों रिजल्टों का multiply करता हूँ by 1 and 2 दोनों का में multiply करता हूँ तो x plus i y और x minus i y is equal to x plus i y x minus i y of a plus i b upon a minus i b into a minus i b upon a plus i b अब एक पोजिटिव एक नेगिटिव यानि एक प्लस से एक माइनस यानि x square minus i square y square a plus i b काट a minus i b काट यानि 1 i square की value minus 1 होती है therefore x square plus y square is equal to 1 clear यह आपको पुरू करने का था हो गया पुरू यह नहीं बहुत चोटा सा question नेकिन आपको ध्यान रखना पड़े क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि इसके दोनों तरफ आपको conjugate apply करने है और उसके बाद इस दोनों का multiply कर दीजिए बहुत चोटा है लेकिन ज्यान से लिखना चलो अब example number 15 एक और बात यह example number 14 है वो टेक्स बूक में अलग methods है example number 14 textbook के अदर अलग method है आपको वो method करने है तो भी कर सकते हो मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यह दो तिन स्टेप में यह complete हो जाता है चलो अब example number 15 इस तरब से हैं यहाँ start करते हैं complex number find real theta such that find real theta such that 3 plus 2i sin theta upon 1 minus 2i sin theta is purely real is a pure purely real number है तो यह real number है तो इसके पड़ से आपको theta निकालना है theta find करना है तो पहड़े तो मुझे क्या करना परेगा भाई इसको a plus ib के form में convert करना परेगा पहले क्या करना परेगा a plus ib के form में convert करना परेगा तो z is equal to 3 plus 2i sin theta upon 1 minus 2i sin theta इसके conjugate से multiply and divide तो 1 plus 2i sin theta से multiply and divide अब इन दोरों का multiply कर देता हूँ तो यह 3 का multiply 1 के साथ 3 का multiply 2i sin theta के साथ यारे की 3 2s are 6 3 2s are 6 sin theta इन दो i of इसके से multiply so 2sin theta into i plus 4i square sin square theta of ea factor minus so ea factor plus a 1 minus 4i square sin square theta of i square is equal to minus 1 i square is equal to minus 1, so 8 sin theta into i minus 4 sin square theta upon 1 plus 4 sin square theta, so 3 minus 4 sin square theta, 3 minus 4 sin square theta plus 8 sin theta into i upon 1 plus 4 sin square theta, अब separate denominator देते, तो separate denominator देंगे, तो 3 minus 4 sin theta upon 1 plus 4 sin square theta plus 8 sin theta upon 1 plus 4 sin square theta into i, हो गया, किसके form में convert कर दिया मैंने, a plus i, b के form में convert कर दिया न, पहले आपको इस तरह से a plus i, b के form में convert करना पड़े, यानि कि यह जो भी complex number दिया है, उसके conjugate से multiply, divide कर लिया, उसके बाद पूरे packet को दिमू कर दिया, और upon में 1 minus 4, i square sin square, i square की लगवा पे minus 1, अब यह जो complex number है, this complex number, this complex number, is purely real, it is a purely real number है, purely real number इसका मिनिन यह होता है, purely real number, यानि कि इसका मतलब यह होता है, कि यह complex number में, यह complex number में imaginary part नहीं होगा, यह जो complex number है, इसमें imaginary part नहीं होगा, क्योंकि यह real number है, तो इसका मिनिन यह होगा, imaginary part of j is equal to theta, is equal to zero, imaginary part of j is equal to zero होगा, यह part zero हो जाएगा, तब यह real number बनेगा, यानि आपको imaginary part कैसा लेना है, zero होगा, तो therefore, eight sine theta upon one plus four sine squared theta is equal to zero, यह तम सामने जला जाएगा, तो eight sine theta is equal to zero, therefore, sine theta is equal to zero, अब sine theta is equal to zero, तो theta is equal to n pi, याद करो, साइन का zero set, साइन का zero set याद करो, where n belongs to z, चैप्टर नमबर थ्री के अंदर मेंने, साइन का zero set लिखाया था, कॉस का भी zero set लिखाया था, कॉस का zero set टुके, प्लस one pi by two होता है, याद ही two n प्लस one pi by two, तो ये था हमारा question number 15, बहुत अच्छा था ये question number 15, इसके अंदर एक ही topic, most important है, कि ये जो complex number है, वो purely real, purely, therefore, imaginary part zero को का, clear, और इसके पर से हमने theta find किया, याद को तो theta ही find करना है question में, question देखो अच्छी तरह से, find theta real, ये theta is the real theta है, तो ये था हमारा example number 14 and 15, अब आगी काई example है, वो ले रिदे, example number 16, बहुत अच्छा ये example है, convert करना है, convert the complex number, z is equal to, z is equal to, i minus 1, upon cos pi by 3, plus i into sin pi by 3, इसको अपको convert करना है, in the polar form, in the polar form में, इसको convert करना है, और इसको भी पहले, x plus i y का form, अपको लाणा पड़ेगा, तो मैं पहले, x plus i y का form लाताऊ, तो z is equal to, i minus 1, cos pi by 3 की value, 1 by 2, sin pi by 3 की value, root 3 upon 2, तो z is equal to, i minus 1, ये 2 का LCM लोगा, तो ये 2 बच्चला जाएगा, तो 1 plus i root 3, फुस्त तहरे ऐसा, अब इसके conjugate से, multiply and divide, यारी, i minus 1 upon 1 plus i root 3, 1 minus i root 3 से, multiply and divide, अब i का multiply 1 के साथ, i minus i square into root 3, इसका इसके साथ, multiply minus 1 plus i root 3, upon 1 का square 1, minus i square into 3, i square की value minus 1, तो i plus root 3 minus 1, plus i root 3, upon 1 plus 3, यानि 1 plus 3, 4 हो जाएगा, और यहां पे 2 आ जाएगा, अब, real part और image दरी पार्ट, तो में, root 3 minus 1, यह root 3 minus 1, plus i, plus i root 3, तो उसमें से में i को, पॉमन ले दाओ, और upon में, 2, अब separate denominator दे देते, तो separate denominator देंगे, तो क्या होगा, z is equal to, root 3 minus 1, upon 2, plus, plus, root 3, plus 1, upon 2, into i, clear, यानि कि, यह complex number को, मैंने, a plus i b, यानि कि, x plus i y के form में, मैंने convert कर दिया, clear, अब, इसके आगे, तो बहुत सारे sum, हमने, polar form के देखेंगे, यह भी, polar form में ही, convert करने वाला sum है, लेकिन, यह जो number है, वो थोड़े बड़े बड़े number है, इसके आगी के, जो sum के, उसमें 1 by 2 आता था, 3, 4, ऐसे आते थे number, इसके अंदे, root 3 minus 1 by 2, and root 3 plus 1 by 2 आता है, कोई दिक गद नहीं है, हम स्वाल्यूसन करेंगे, तो, rear part, x is equal to, root 3 minus 1, upon 2, imaginary part, y is equal to, first, we can find r, r is equal to, mode of z, is equal to, under root of, x square plus y square, so, under root of, root 3 minus 1, upon 2, ka square, plus, root 3 plus 1, upon 2, ka whole square, so, is equal to, 2 ka square 4, यानि, यहापे 4, LCM आ जाएगा, root 3 minus 1, ka whole square, तो, 3 minus 2 root 3, plus 1, इसका square करूंगा, तो, 3 plus 2 root 3, plus 1, यानि, कि middle term, 2 root 3, 2 root 3, kaat हो जाएगा, 3 plus 3, 6, plus 2, 8, यानि, under root, 8 upon 4, is equal to, root 2, तो, r is equal to, root 2, अब, cos theta, और, sin theta, पाइगा, करते हैं, तो, cos theta, is equal to, x upon r, therefore, cos theta, is equal to, x, that is a, root 3, minus 1, upon 2, r, that is a, root 2, इसी तरफ, sin theta, sin theta, is equal to, y upon r, sin theta, is equal to, y, यानि, root 3, plus 1, upon 2, root 2, sin theta, कि value, root 3, plus 1, upon 2, root 2, or cos theta, कि value, root 3, minus 1, upon 2, root 2, अब, अब, सोचो, कि, कौनसा theta, होगा, ऐसा, कौनसा theta, है, जिसमे, cos की, value, यह, आती है, side, के लिए, भी, ऐसा, कौनसा theta, है, के जिसके लिए, value, root 3, plus 1, upon 2, root 2, आती है, हम, आगे, कि, जित्रे भी, sum किये, उसके अंदर, आपका अंसर, या, तो, 5 by 6, 5 by 4, 5 by 3, 5 by 2, ऐसा आता है, जिसमे, cos की value, 1 by 2, होती है, या, root 3 by 2, होती है, या, वराप्पा रूट 2, लेकिन, ये, कौन सा नर्थीटा है, कि, जिसमे, cos की value, root 3 minus 1, upon 2, root 2 होती है, सोचो, ऐसा, कौन सा धीटा होगा, तो, देखो, भाई, आपको, इस परहसे, सोचना पड़ेगा, trigonometry, याद करो, अब थर्ड चेप्टर, trigonometry, थर्ड चेप्टर, थोड़ा सा याद करो, मेग वेल्यू निकालता हूँ, cos 75 degree, तो, cos of 45 degree, plus 30 degree, cos 75, that is the cos 45, plus 30 degree, अब cos x plus y की मे, formula अप्लाई करता हूँ, तो, cos 45, cos 30, minus sin 45, or sin 30, cos 45 की वाल्यू, 1 upon root 2, cos 30 की वाल्यू, root 3 by 2, sin 45, 1 upon root 2, sin 30 की वाल्यू, 1 by 2, यानी, root 3 upon 2 root 2, 1 upon 2 root 2, 2 root 2 का LCM, that is root 3 minus 1, upon 2 root 2, यानी की, cos 75 degree, की वाल्यू, root 3 minus 1, upon 2 root 2, वाल्यू, यानी की वाल्यू, cos 75 degree, is equal to, root 3 minus 1, upon 2 root 2, इसी तरफ, आपको, sin 75 की वाल्यू, भी निकालनी है, तो निकाल सकते हो, और सकी जगा पे sin, तो उसकी वाल्यू आएगी, root 3 plus 1, upon 2 root 2, clear, तो ये theta कांसा हुआ, theta is equal to, 475 degree, 75, इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, 45 plus 30, यानी की 5 by 4, plus 5 by 6, यानी की 55, upon 12, तो कि आपको रेरियन के फॉर्म में रिखना है, तो theta is equal to, 55 upon 12, लेकिन आपको, पूरार फॉर्म में convert करना है, उसको कौन से फॉर्म में convert करना है, रिचलो, पूरार फॉर्म, plus or minus r, cos theta, plus i sin theta, ये फॉर्मिला में, value put करता हूँ, r is equal to root 2, तो मैं r की जगा पे, root 2, cos theta, theta यानी 55 upon 12, plus i sin theta, 55 upon 12, clear, तो ये सबसे important चीज़ थी, कि भई root 3 minus 1 upon 2, root 2 cos में, किसकी value है, बरावर, ये example का, ये point सबसे most, IMP है ये, ये आपको, समझना पड़े, आपको सोचना पड़ेगा, आपके दिमाग में, ऐसे तो खांसे, टुब्लेट होगी, क्योंबे मुझे, 45 plus 30 लेना है, तो आपके पास, तीन ओप्सन है, 45 plus 60, सोचके देखना पड़े, 45 plus 30, 45 minus 30, या 60 minus 45, इन तीन चारों में से, आपके किसी का भी सेटिंग करेंगे, तो इसमें आई जाएगा, इससे अलावादे कुछ होई नहीं सकता है, मनावाद इसका ही आप इतना ही सेटिंग करें हुए हुए हुआ, चैप्टर नमबर 3 के अदर, तो यह था हमारा चैप्टर नमबर 5, क्लियर, यह हमारा चैप्टर नमबर 5 के, सब भी एक्जाम्पल यहाँ पे कम्प्लीट हो गए, एक्जाम्पल भी कम्प्लीट हो गई, एक्सरसाइज भी कम्प्लीट हो गई, यानि चप्टर नंबर 5 भी complete हो गया लेकिन एक छोटी से बात करता हूँ उसके बात में चप्टर को complete होता है ऐसा सोचता हूँ चलो अब एक लाश्ट बात एक आप से कर लेते हैं यह चप्टर के बारे में ही है एक छोटा से concept है वन का क्यूब रूट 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 z is equal to 1 raise to 1 by 3, 1 raise to 1 by 3, यानी cube root of 1, अब इसके दोनों तरफ cube करता हूँ, तो z cube is equal to 1, ये 1 इस सहला दूगा, तो z cube minus 1 is equal to 0, therefore, z minus 1, z square plus z plus 1 is equal to 0, अब z minus 1 is equal to 0, या तो z square plus z plus 1 is equal to 0, ये कहां से आया हो तो मालू है न, z cube minus 1, कौनसी formula, a cube minus b cube, a minus b, a square plus a b plus b square, ये formula का मैंने यहां पे use किया है, z cube minus 1 का cube 1 ही होता है, यानि कि a cube minus b cube, यानि z cube minus 1, ये formula मैंने यहां पे apply किये, यानि कि z is equal to 1, अब ये quadratic equation दिखिए, ये जो equation है, इसका आप factorization नहीं कर सकते हो, ये इसके कोई factor पढ़ते ही नहीं है आपसे, तो आप क्या find करेंगे, d निकालेंगे, d is equal to b square minus 4a, ये b यानि z का coefficient, 1 का square 1, a यानि z square का coefficient, c यानि constant of 1 minus 4 minus 3, अब root निकालें, root of alpha beta minus b plus or minus root d upon 2a, b की value 1, यानि minus 1, plus or minus, minus root 3 upon 2 into 1, तो minus 1 plus or minus root 3i upon 2, यानि कि ये जो equation है, इसके दो root मिलते है, एक root plus होता है, और दुसरा root minus हुआ, यानि कि ये 1 का cube root, 1 के 3 cube root मिले मुझे, 1 के कितने cube root मिले, 1, 3 cube root मिले मुझे, और कॉम से, 1 minus 1 plus root 3i upon 2, दुसरा, minus 1 minus root 3i upon 2, यानि कि 1 के total 3 cube root हुए, 1 के कितने cube root हुए, 3 cube root हुए, एक 1, दुसरा है ये positive वाला, और negative वाला है वो दुसरा, यानि कि आप इसके पर से, यसे भी लिख सकते हैं, इसको separate denominator देंगे, माइनस 1 by 2, प्लस root 3 by 2 into i, माइनस 1 by 2, माइनस root 3 by 2 into i, तो, जैनि के, यानि 1 के, 1 का 3 cube root, ये है real root, और ये जो है, वो complex number वाला, complex root, imaginary root है, तो ये imaginary root है, उसको में, क्या कहूँगा, वालुमें, उसको आप एक symbol से denotate करना है, तो उसका symbol है omega, क्या है, omega, और दूसरा, omega square, पहला है वो omega, और दूसरा है वो omega square, यानि कि, आप, आपके पास, 1 का, cube root of 1, यानि 1 के, 3 cube root मिले, 1 के, 3 cube root मिले, 1, omega, और omega square, इसके पास से आपको याद रखना है, बहुत मुश्ट I am pitted, omega cube is equal to 1, omega cube is equal to 1, और दूसरी formula, 1 plus omega plus omega square is equal to 0, ये दोनों का use बहुत बहुत ही होड़े वाला है, कहाँ पे, standard 12 में, standard 12 के अंदर इतनों का बहुत use होगा, यहाँ पे अपने textbook में तो कोई सम दिया नहीं है, लेकिन इन दोनों का use आपको standard 12 में करना है, ओके, तो इसके लिए आपको यह थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा, यदि यह सबी बाते आप याद धनी रखते हों, तो कोई दिक्कत नहीं, पर इतनी दो बाते याद रखना, कि omega cube is equal to 1, omega cube is equal to 1, और 1 plus omega plus omega square is equal to 0, omega क्या है, minus 1 by 2 plus root 3 by 2 into i, और omega square minus 1 by 2 minus root 3 by 2 into i, और यह सबी चो नमबर है, इसको में आरगंड plane के अंदर डिनोटेर करूँगा, आरगंड plane के अंदर डिनोटेर करता हूँ, तो यह पहला रिया नमबर 1, यह second quadrant में आएगा, यह third quadrant में होगा, यहीं कहीं, तो यह k of 1, 0, यह b point minus 1 by 2, root 3 by 2, यह c point minus 1 by 2, minus root 3 by 2, इन सबी को ऐसे joint करेंगे, तो यह जो triangle बनता है, वो isoscaral triangle बनता है, यारि इसके सबी की जो side है, वो equal होती है, तो यह cube root of 1 हुआ, जैसे 2 का भी cube root बिलता है, 3 का, 4 का, लेकिन वो सब बाते आपको याद रखने की नहीं है, और इसकी कोई जवरत भी नहीं पढ़ती है, इसकी कोई कहीं पे भी जवरत भी नहीं पढ़ती है, यह तक अच्छी सी थी है, यह तो मैंने आपको बना रही है, पर यहीं important है, बच्चे लोग, यह सबसे most time पी है, और यह बात, क्यूंकि 12 के अंदर, यह सबी का इसके पर according mcq है, कि omega cube is equal to 1, और 1 plus omega plus omega square is equal to 0, clear, तो यह था हमारा chapter number 5, chapter number 1 से 5 complete हो गए, बहुत अच्छी तरह से यह सभी chapterों का revision करना, आपको कहीं भी, कोई भी chapter में, कोई भी topic में मालूब नहीं पढ़ता है, तो तुरंथ मुझे phone केजिए, मैं आपको phone पे समझाओंगा, या तो आपको कोई भी तरह से समझाने का में प्रैतना करूँगा, लेकिन आपको नहीं आता है, तो उसको तूरंथ बताईए, ऐसा मत सोच जोगे, सर अभी नहीं आता है, चलो बाज में पुछ लेंगे सर को, दूसरी बात, हम online जूम पे जब पढ़ते हैं, तो हमारी frequency का बहुत रोचा रहता है, connectivity नहीं होती है, तो इसके, इसलिए आपको जो भी question मुझे बुछना है, तो वो भी आप timing पुरा हो जाता है, और meeting भी complete हो जाती है, लेकिन हम solution नहीं कर पाते हैं, तो आपको कोई भी topic में नहीं मालूम पढ़ता है, हाँ, सबसे पहले NCRT की textbook, NCRT की textbook हो जाए, उसके बाद अपने को जे डबली करना है, जे डबली बाद में करना है, पहले NCRT complete होनी चाहिए, textbook नहीं आती है, तो वहाँ तक आपको बाहर की किताब देखने की कोई जरूरत नहीं है, पहले टेक्सबूक तयार करो, तो चैप्टर निम्बर वन से फाइव तक के जितने भी में, यानि पाँचों पाँच जो चैप्टर ने उसको अच्छी तरह से आप रिवीजन कीजिए, उसका अच्छी तरह से प्रैक्टिक्स कीजिए, बरावर उसके बाद आपको नहीं मालूम पढ़ता है, तो मुझे संपर कीजिए, मैं आपको जरूर समझाओंगा, बरावर लेकिन डिफिकल्टी दिमाद में रखके मत चलना है, तो आई हो, मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि सभी को मेरी बात अच्छी तरह से मालूम पढ़ी है, अभी तरक की, और नेक्स्ट लेक्टर से हम चैप्टर निम्बर सेक्स, चैप्टर निम्बर सिक्स स्टार्ट करें बच्चे लोग, तो नेक्स्ट लेक्टर के अंदर चैप्टर तो ए electromagn吧, बच्चे के अंदरे है, तो आई हो, तो आई हो, तो ए?